Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल sagar experiment में। दोस्तों आज के वीडियो में मैंने एक पुराने मोबाइल चार्जर से स्पीकर बजा के दिखाया है, जो कि आप वीडियो में देख सकते हो। दोस्तों आप भी अगर पूरा वीडियो देखते हो तो आप भी सारी चीज़ें आसानी से समझ जाएंगे कि किस प्रकार हम एक पुराने चार्जर के साथ स्पीकर को कनेक्ट कर सकते हैं और आप घर बैठे इसको बना भी सकते हो। तो दोस्तों सारी चीज़ें समझने के लिए आप वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आपको इस चैनल पर रोज़ ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मिलती रहेगी। तो गाइज इसे हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम पहले कोई सा पुराना मोबाइल चार्जर ले सकते हैं। तो देखिए मैंने ये चार पांच चार्जर ले लिए जो कि पुराने, कुछ ख़राब है और कुछ सही भी है इनमें से। और इनमें से मैं एक चार्जर सेलेक्ट कर लेता हूँ जो कि सही हो, जिसकी एक चार्जर की एक केबल टूटी हुई है, यही चार्जर मैं ले लेता हूँ। तो गाइज़ इसमें से मैंने एक चार्जर ले लिया है और अब मैं इसको स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लेता हूँ। हालांकि ये थोड़ा मुश्किल से ओपन होता है, लेकिन आपको धीरे धीरे इसे आराम से खोलना है। तो गाइज़ आप देख सकते हो मैंने चार्जर को ओपन कर लिया है और इसके बाद हमें इसकी पी सी बी को आराम से बाहर निकाल लेते हैं। और इसके बाद हमें इसके जो केबल कनेक्ट है, जहाँ से हमारी मोबाइल चार्जर की केबल जाती है, उसके पॉइंट को हमें ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पे हमें दोबारा कनेक्शन करना है। यहाँ पे आपको पॉजिटिव और नेगेटिव लिखा हुआ मिल जाएगा। अगर नहीं लिखा हुआ तो आप वायर को देख के भी पता लगा सकते हो। रेड वायर हमारा पॉजिटिव का होता है और ब्लैक वायर हमारा नेगेटिव का होता है। तो गाइस अब सोल्डरिंग आयरन की सहायता से दोनों वायर जो हमारे आउटपुट के हैं उनको हटा लेना है। थोड़ा सावधानी से हटाना है क्योंकि ये दोनों टर्मिनल सोल्डरिंग आयरन की सहायता से शॉर्ट हो सकते हैं, इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान से हटाइए। तो अब हमारा चार्जर का काम तो हो गया है। अब हमें चाहिए एम्पलीफायर किट। तो मैं यहाँ Pam चौरासी जीरो तीन amplifier module और एक हमारा ब्लूटूथ मॉड्यूल यूज कर रहा हूँ, जिसको आप वीडियो में देख सकते हो। इस पर आपको कनेक्शन की सारी डिटेल इसके ऊपर दोनों पे मिल जाएगी। यहाँ पे पॉजिटिव, नेगेटिव और लेफ्ट और राइट चैनल और ग्राउंड का ये तीनों कनेक्शन आपको मिल जाएंगे। और गाइज ये दोनों मॉड्यूलर आपको मार्केट में बीस से तीस रुपये में अवेलेबल हो जाएंगे। अगर आपको ये नहीं मिलते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए। इसकी जगह हम डी आठ सौ बयासी ट्रांजिस्टर की मदद से एक छोटा एम्पलीफायर बना सकते हैं। ये ट्रांजिस्टर आपको कहीं किसी भी सर्किट में मिल सकता है या मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। तो गाइज हम एम्पलीफायर किट के कनेक्शन कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों साइड के आपको लेफ्ट और राइट चैनल है और बीच का आपका ग्राउंड है जिस पे मैं सोल्डरिंग कर रहा हूँ। अब इन तीनों वायर को इसी तरह से हम ब्लूटूथ मॉड्यूल के साथ भी कनेक्ट कर लेते हैं।
तो गाइज आप देख सकते हो ब्लूटूथ और amplifier module दोनों को हमने एक साथ कनेक्ट कर लिया है। अब हम इसके साथ फाइव वोल्ट सप्लाई के वायर कनेक्ट करते हैं। दोनों को हम फाइव वोल्ट सप्लाई से चला सकते हैं। तो आप देख सकते हो मैंने एक छोटा वायर कट कर लिया है और अब हम दोनों को एक साथ ही एक वायर से कनेक्ट कर देते हैं। गाइज इस पर हमें कनेक्शन बहुत ही सावधानी के साथ करना है क्योंकि ये क्लास डी amplifier किट है और एक बार उल्टे कनेक्शन होने पे ख़राब हो जाएगा, इसलिए आपको कनेक्शन बहुत ही सावधानी के साथ और देख कर करने हैं। तो आप देख सकते हो मैंने दोनों के एक साथ वायर कनेक्ट कर लिए, ये दोनों पैरेलल में कनेक्ट हो चुके हैं। अब हम जो वायर एक्स्ट्रा निकले हैं, जो वायर बाहर निकले, उनको हम चार्जर के साथ कनेक्ट कर देते हैं। तो गाइज हमारे कनेक्शन तो सारे कंप्लीट हो गए हैं और अब हमें सिर्फ फाइव वोल्ट सप्लाई देना है जो कि हम इस चार्जर से देने वाले हैं। चार्जर पे उसी जगह कनेक्ट करना है जहाँ से हमने आउटपुट का जो चार्जिंग केबल है उसके वायर हटाए थे। यहाँ पे आपको अगर पॉजिटिव और नेगेटिव लिखा हुआ मिल जाएगा, अगर नहीं मिलता है तो आप आपने जो केबल के कनेक्शन देखे थे उसी हिसाब से इसके कनेक्शन कर देने हैं। तो गाइज हमारे बाकी कनेक्शन हो चुके हैं। अब हमें स्पीकर के वायर कनेक्ट करने हैं। स्पीकर वायर के लिए मैं वही चार्जिंग केबल का यूज़ कर रहा हूँ जो हमने इससे निकाली थी। आप इसकी जगह दूसरा वायर भी यूज़ कर सकते हो। हालांकि इस एम्पलीफायर में हम दो स्पीकर लगा सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल मैं एक स्पीकर का यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहे तो दो वायर कनेक्ट कर दो स्पीकर भी जोड़ सकते हैं। तो फाइनली गाइज हमारे कनेक्शन तो सारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम तीनों पीसीबी को इस चार्जर की बॉडी के अंदर फिक्स करना है। तो इसके लिए मैं इन तीनों को फिक्स कर देता हूँ, लेकिन यहाँ पे amplifier module को शॉर्ट सर्किट या किसी दूसरे सर्किट से टच होने से बचाने के लिए मैंने बीच में एक हल्का प्लास्टिक का सीट लगा दिया है। आप इसके ऊपर टेपिंग भी कर सकते हो। अब आपको आराम से इन तीनों को इसके अंदर फिक्स कर देना है। तो गाइज आप देख सकते हो मैंने सारी पीसीबी को इसके अंदर फिक्स कर दिया है, एकदम आराम से बढ़िया तरीके से फिक्स हो चुकी है। और अब हम इसकी ऊपर की बॉडी को बंद कर देते हैं। तो फाइनली गाइज हमारा ब्लूटूथ amplifier बन के रेडी हो गया है और ये डायरेक्ट प्लग एंड प्ले है, इसमें कोई भी स्विच का यूज़ नहीं किया है, इसलिए आप सीधा लाइट से कनेक्ट करो और चलाओ। अब हमें एक स्पीकर की ज़रूरत पड़ेगी, तो मैं यहाँ एक पच्चीस वाट का स्पीकर यूज़ कर रहा हूँ जो कि बहुत ही थोड़ा हेवी स्पीकर ही है, जिसको आप देख सकते हो। अब हमने जो स्पीकर के वायर बाहर निकाले थे उसको हमें इस स्पीकर के साथ कनेक्ट कर लेना है। इसके बाद हमें इसका टेस्ट करेंगे। तो फाइनली गाइस हमारे सारे कनेक्शन हो चुके हैं। अब हम इसका टेस्ट करते हैं। तो आप देख सकते हो हमारे बोर्ड में दो सौ बीस वोल्ट की सप्लाई आ रही है। अब हम इस चार्जर को इस बोर्ड के साथ कनेक्ट कर देते हैं। तो गाइस हमारा amplifier ऑन हो चुका है। अब हम मोबाइल के ब्लूटूथ से इसको कनेक्ट करते हैं।
तो गाइज आप देख सकते हो हमारा सर्किट कितना परफेक्ट तरीके से काम कर रहा है। आप भी इसको घर पे बना के ट्राई कर सकते हो। और आपको हमारा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और ऐसे नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए आपका धन्यवाद।